पूर्व मंत्री और कांग्रेस नेता प्रदीप जैन आदित्य ने साध्वी प्रज्ञा के बयान को राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का अपमान बताया है। कांग्रेस नेता ने साध्वी प्रज्ञा पर कार्रवाई करने की मांग की है।
साध्वी प्रज्ञा के विवादित बयान को लेकर सियासी संग्राम जारी है। भले ही भाजपा सांसद ने बयान पर सफाई पेश करते हुए माफी मांग ली है, लेकिन साध्वी प्रज्ञा के बयान पर कांग्रेस लगातार भाजपा को कटघरे में खड़ा कर रही है।
राहुल गांधी ने जो कहा है वो पूरे देश के लोगों की भावना है। अगर हम देखें तो इस मुल्क के अंदर जो लोग जन्म लेते हैं उनके राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के प्रति एक भगवान से कम आस्था उनमें नहीं होती है और महात्मा गांधी के हत्यारे को महिमा मंडित करना इस सदी का सबसे बड़ा पाप है। और राहुल जी ने जो बात कही है वो बात निश्चित रूप से शत प्रतिशत सत्य है, क्योंकि वो व्यक्ति जो महात्मा गांधी के हत्यारे को महिमा मंडित कर रहा वो किसी आतंकवादी से कम नहीं है।
आपको बता दें कि भोपाल से भाजपा सांसद प्रज्ञा ठाकुर ने लोकसभा में गोडसे को देशभक्त करार दिया था, जिसके बाद सियासी तूफान थमने का नाम नहीं ले रहा। कांग्रेस के बड़े नेता एक एक कर भाजपा और साध्वी प्रज्ञा पर निशाना साध रहे हैं। सी न्यूज के लिए योगेश त्यागी की रिपोर्ट।